Hello friends, welcome back to my channel Aadi cultural world. Kanha ji के सभी भक्तों को मेरी तरफ से राधे कृष्णा। मैं प्रार्थना करती हूँ कि आप सभी स्वस्थ हों और खुश हों। देखिए, आज हम लड्डू गोपाल जी के लिए ये बहुत ही खूबसूरत सी new design winter special dress बनाएंगे। आप देख सकते हैं इस ड्रेस का लुक कितना खूबसूरत लग रहा है। हमने ये ड्रेस फुल स्लीव बनाई है, जिससे कि कान्हा जी को हाथों में भी बिल्कुल ठंड नहीं लगेगी और ऊपर से नीचे तक कान्हा जी अच्छे से ढके रहेंगे। हमें देखिए कान्हा जी की दोनों बाँह ऐसे डालनी है, फिर ऊपर की तरफ से हमने यहाँ पे डोरी लगाई हुई है। इसको हमें कान्हा जी के गले में ऐसे टाइट करके बांध देना है और यहाँ बीच में हमें टिप टैप बटन बंद कर देना है, जिससे कि जैकेट का लुक कुछ इस तरीके से आ जाएगा। इस जैकेट को बनाना बहुत आसान है, मैंने बहुत ही सिंपल तरीके से ये जैकेट बनाना बताया है, तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, जिससे कि आप भी बहुत आसानी से ये जैकेट बनाकर कान्हा जी को पहना सकते हैं। अगर आप ड्रेस से रिलेटेड या फिर वीडियो से रिलेटेड कोई नॉलेज चाहते हैं या फिर कोई क्वेश्चन पूछना चाहते हैं तो मुझे मेरे इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हैं। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है Aadi cultural world two six eight. साथ ही साथ मुझे फॉलो भी करें। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम ये बहुत ही खूबसूरत सी कान्हा जी की new design winter special jacket बनाना शुरू करते हैं। इसके पहले अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस करिए, जिससे मेरे आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। ड्रेस बनाने के लिए हमने देखिए रेड कलर और नियॉन ग्रीन कलर का ऊन ले लिया है और साथ में हमने ये दस नंबर की क्रोशिया ले ली है। सबसे पहले हमें रेड कलर का ऊन लेना है और देखिए इस तरीके से हमें एक लूप बना लेना है। अब हमें क्रोशिया को लूप में डालना है और हुक में ऊन को लेकर लूप में से निकाल के इसको खींच के यहीं पे लॉक कर लेना है। फिर देखिए क्रोशिया में ऊन को लेकर हम लूप में से निकालेंगे तो ये एक चेन बन गई। फिर से हम क्रोशिया में ऊन को लेकर लूप में से निकालेंगे तो ये दूसरी चेन बन गई। ऐसे ही हमें टोटल चालीस यानी कि फोर्टी चेन्स बनाकर कंप्लीट कर लेनी है। चेन बना के कंप्लीट करने के बाद अब हमें दो चेन एक्स्ट्रा बना लेनी है। देखिए ये एक और ये दो, दो चेन हमने एक्स्ट्रा बनाई। अब हमें जो दो चेन हमने एक्स्ट्रा बनाई उसको छोड़कर तीसरी चेन में क्रोशिया को डालकर उनको फंसाकर निकाल लेना है। दो फंदे हुए क्रोशिया में उनको लेकर हम दो फंदों से निकाल लेंगे तो ये सिंगल क्रोशिया बन गई। फिर इसके बाद वाली चेन में भी क्रोशिया को डालकर उनको फंसाकर निकालेंगे, दो फंदे हुए तो क्रोशिया में उनको लेकर दो फंदों से निकालेंगे। ऐसे ही सिंगल क्रोशिया बनाते हुए हमें ये पूरी लाइन कंप्लीट कर लेनी है। सिंगल क्रोशिया बनाते हुए हमने पूरी लाइन कंप्लीट कर ली है। अब हमें देखिए इसको पलट लेना है और पलट कर हम तीन चेन बनाएंगे, एक, दो और ये तीन। तो हमने तीन चेन बनाई। अब हमें क्रोशिया में एक बारी ऊन को लपेटना है और देखिए जहाँ से हमने तीन चेन बनाई है उसके बाद वाली चेन में क्रोशिया को डालकर और ऊन को फंसाकर हम निकालेंगे। तीन फंदे हो गए तो क्रोशिया में ऊन को लेकर हमें सिर्फ दो फंदों से निकालना है। दो फंदे बचे, अब हमें क्रोशिया में उनको लेकर बचे हुए दो फंदों से निकालना है। तो ये डबल क्रोशिया बन गई।
फिर से देखिए हम क्रोशिया में उनको लपेटेंगे, इसके बाद वाली चेन में क्रोशिया को डालकर उनको फंसा कर निकालेंगे। तीन फंदे हुए, क्रोशिया में उनको लेकर सिर्फ दो फंदों से निकालेंगे, दो फंदे बचे। अब हमें क्रोशिया में उनको लेकर बचे हुए दो फंदों से निकाल लेना है। तो ये फिर से डबल क्रोशिया बन गई। इसी तरीके से हमें हर एक चेन में से एक एक बार डबल क्रोशिया बनाते हुए ये पूरी लाइन कंप्लीट करनी है और इसके बाद एक लाइन और ऐसे ही बना लेनी है। यानी कि हमें हर एक चेन में से एक एक बार डबल क्रोशिया बनाते हुए टोटल दो लाइन बना के कंप्लीट करनी है। दो लाइन बिन के कंप्लीट करने के बाद अब हम कान्हा जी के लिए स्लीव बनाएंगे। तो स्लीव बनाने के लिए हमें देखिए फिर से तीन चेन बनानी है पलटकर। तो ये एक, दो और ये तीन। अब इसके आगे की छः चेन में हमें फिर से एक एक बार डबल क्रोशिया बना लेनी है। तो हमने शुरू में जो तीन चेन बनाई थी इसको भी हम एक डबल क्रोशिया ही मानेंगे। फिर उसके आगे की छः चेन में हमने एक एक बार डबल क्रोशिया बनाई, तो हमने टोटल सात चेन में एक एक बार डबल क्रोशिया बना के कंप्लीट कर ली है। अब हमें नौ चेन बनानी है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ और ये नौ। हमने टोटल नौ चेन बनाई। अब यहाँ नीचे से हम नौ चेन काउंट करके छोड़ेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ। हमने देखिए नौ चेन छोड़ दी। अब दसवीं चेन में हमें फिर से डबल क्रोशिया बना लेनी है। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं यहाँ पे कान्हा जी के लिए स्लीव बन गई है। अब हमने यहाँ पे जो एक डबल क्रोशिया बनाई है ना, इसके आगे की सात चेन में भी हम एक एक बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो एक डबल क्रोशिया पहले से हमने बनाई है, सात डबल क्रोशिया हम और बनाएंगे तो टोटल आठ डबल क्रोशिया हो जाएंगी बीच में। बीच में हमने देखिए टोटल आठ डबल क्रोशिया बना के कंप्लीट कर ली है। अब हमें फिर से नौ चेन बना लेनी है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ और ये नौ। अब यहाँ नीचे से हम नौ चेन काउंट करके छोड़ेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ। नौ चेन हमने छोड़ दी। अब दसवीं चेन में हम फिर से डबल क्रोशिया बना लेंगे। तो देखिए यहाँ पे हमने डबल क्रोशिया यहाँ पे बना के कंप्लीट कर ली है। अब कान्हा जी की दूसरी स्लीव भी बनके तैयार है। अब देखिए किनारे पे छह चेन बची हुई हैं, तो एक डबल क्रोशिया हमने पहले से बनाई है। छह चेन में भी हम एक एक बार डबल क्रोशिया बना लेंगे तो टोटल सात डबल क्रोशिया इधर भी हो जाएंगी, जैसे कि हमने शुरू में भी सात डबल क्रोशिया बना के कंप्लीट की थी। इधर से भी हमने देखिए सात डबल क्रोशिया बिन के कंप्लीट कर लिया है। अब कान्हा जी की दोनों स्लीव बनके बिल्कुल तैयार है। अब हमें इसको पलट लेना है और पलट कर हम फिर से तीन चेन बनाएंगे, एक, दो और ये तीन। अब देखिए जहाँ से हमने ये स्लीव बनानी शुरू की यहाँ तक हमें सभी चेन में से पहले एक एक बार डबल क्रोशिया बना के कंप्लीट करना है।
तो देखिए हमने जहाँ से स्लीव बनानी शुरू की है वहाँ तक हमने सभी चेन में से एक एक बार डबल क्रोशिया बना के कंप्लीट कर लिया है। अब यहाँ पे जो हमने नौ चेन बनाई थी ना, तो हमें सभी चेन में से भी एक एक बार डबल क्रोशिया बनानी है कि यानी कि हमें टोटल नौ डबल क्रोशिया बीन के कंप्लीट करनी है। तो देखिए ये जो पहली चेन है इसमें से भी हम एक बार डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर ये जो दूसरी चेन है इसमें से भी हम एक बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो ऐसे ही ये जो हमने चेन बनाई है नौ, इसमें से हम नौ डबल क्रोशिया बीन के कंप्लीट करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे जो नौ चेन बनाई थी स्लीव बनाने के लिए, उसमें से भी हमने एक एक बार डबल क्रोशिया बनाते हुए टोटल नौ डबल क्रोशिया बना के कंप्लीट कर ली है। अब इसके आगे भी हमें सभी चेन में से एक एक बार डबल क्रोशिया बनाते हुए पूरी लाइन कंप्लीट करनी है। यहाँ पे जो हमने दूसरी स्लीव बनाई है इसके लिए भी हमने नौ चेन ही बनाए हैं, इसमें से भी हम एक एक बार डबल क्रोशिया बना के कंप्लीट करते जाएंगे। सभी चेन में से एक एक बार डबल क्रोशिया बनाते हुए हमने देखिए ये पूरी लाइन कंप्लीट कर ली है। अब कान्हा जी की स्लीव बनकर भी बिल्कुल तैयार है। हमें ध्यान रखना है कि जैसे कि हमने नौ चेन बनाई थी कान्हा जी की स्लीव बनाने के लिए, तो हमें इसमें से हर एक चेन में से एक एक बार डबल क्रोशिया भी बनानी है, यानी कि यहाँ पे भी हम नौ डबल क्रोशिया भी बनाएंगे। तो ये पूरी लाइन अब कंप्लीट हो गई। अब हम इसको पलट लेंगे। पलट कर हमें फिर से तीन चेन बनानी है, एक, दो और ये तीन। फिर इसके बाद वाली चेन में से हम एक बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर इसके बाद वाली चेन में से भी हम देखिए ऐसे एक बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। अब इसी तरीके से हमें हर एक चेन में से एक एक बार डबल क्रोशिया बनाते हुए टोटल पाँच से छः लाइन बीन के कंप्लीट कर लेनी है। हमने टोटल छः लाइन बीन के कंप्लीट कर लिया है। अब लास्ट में जो एक फंदा बचा है हमें इसको यहीं पे लॉक करना है। तो देखिए इस तरीके से हम इसको ढीला करेंगे और जो बचा हुआ ऊन है इसको हमें इसमें से डालकर निकाल के खींच के ऐसे टाइट कर लेना है। टाइट करने के बाद यहाँ से जो एक्स्ट्रा ऊन है इसको हम कट करके निकाल देंगे। अब देखिए ये जो नियॉन ग्रीन कलर का ऊन है इसको हमें इसमें जॉइंट करना है। तो जहाँ से हमने इसको लॉक किया था उसी चेन में हम क्रोशिया को डालेंगे और ऊन को इसमें से फंसा के निकाल लेंगे। फिर हमें नॉट लगाकर इसको यहाँ पे जॉइंट कर लेना है। अब जहाँ से हमने ऊन जॉइंट किया है उसी चेन में हमें क्रोशिया को डालकर ऊन को फंसाकर निकाल लेना है। दो चेन बनाएंगे हम, एक और ये दो। फिर हमें इसके बाद वाली चेन में से सिंगल क्रोशिया बनानी है। तो देखिए इसके बाद वाली चेन में क्रोशिया को डालकर उनको फंसाकर निकालेंगे, दो फंदे हुए क्रोशिया में उनको लेकर दो फंदों से निकालेंगे। फिर इसके बाद वाली चेन में भी क्रोशिया को डालकर उनको फंसाकर निकालेंगे, दो फंदे हुए तो क्रोशिया में उनको लेकर दो फंदों से निकालेंगे। इसी तरीके से हमें हर एक चेन में से एक एक बार सिंगल क्रोशिया बनाते हुए ये पूरी लाइन कंप्लीट करनी है।
और एक लाइन और ऐसे ही बना लेनी है, यानी कि चारों तरफ से हमें हर एक चेन में से एक एक बार सिंगल क्रोशिया बनाते हुए टोटल दो लाइन बीन के कंप्लीट करनी है। हर एक चेन में से एक एक बार सिंगल क्रोशिया बनाते हुए हमने देखिए टोटल दो लाइन बीन के कंप्लीट की है। ऊपर और नीचे से तो चेन थी तो इसलिए हमने हर एक चेन में से एक एक बार सिंगल क्रोशिया बनाई। अब किनारे से देखिए ये डबल क्रोशिया हमने बनाई है, तो हर एक डबल क्रोशिया में से हमने तीन तीन सिंगल क्रोशिया बनाई थी, जिसकी वजह से इसका लुक और भी ज़्यादा खूबसूरत हो गया है। फिर दूसरी लाइन में हमने सभी चेन में से एक एक बार सिंगल क्रोशिया बना के कंप्लीट करा है। अब लास्ट में जो एक फंदा बचा है हमें इसको यहीं पे लॉक कर लेना है। लॉक करने के बाद अब हम कान्हा जी के लिए फुल स्लीव बनाएंगे। तो स्लीव बनाने के लिए हमने देखिए यहाँ पे जो स्लीव बनाई थी, यहाँ किनारे से हमें फिर से ये नियॉन ग्रीन कलर का ऊन जॉइंट कर लेना है इसमें। तो ऐसे हम ऊन को निकाल के नॉट लगाकर इसको जॉइंट करेंगे। हमने देखिए ऊन जॉइंट कर लिया। अब जहाँ से हमने ऊन जॉइंट किया उसी चेन में क्रोशिया को डालकर हम ऊन को फंसा के निकालेंगे और तीन चेन बनाएंगे, एक दो और ये तीन। फिर हमें इसके बाद वाली चेन में से एक बार डबल क्रोशिया बनानी है। फिर इसके बाद वाली चेन में से भी हमें देखिए एक बार डबल क्रोशिया बना लेनी है। इसी तरीके से मैं आपको ओपन करके दिखाती हूँ। देखिए ऐसे ही हमें हर एक चेन में से एक एक बार डबल क्रोशिया बनाते हुए पूरा सर्कल कंप्लीट करना है। एक एक बार डबल क्रोशिया बनाते हुए हमने देखिए ये पूरी लाइन कंप्लीट कर ली है। अब लास्ट में हम इसको जॉइंट करेंगे। तो देखिए शुरू में जो हमने तीन चेन बनाई थी ना, इसकी पहली वाली चेन में हमें ऐसे क्रोशिया को डालना है और ऊन को फंसाकर निकाल लेना है। दो फंदे हो गए तो इस वाले फंदे को हम इसमें से ऐसे निकाल लेंगे। तो देखिए ये यहाँ पर स्लिप स्टिच लगा के हमने इसको जॉइंट कर लिया। अब जब हम ओपन करेंगे इसका शेप कुछ ऐसे आएगा। फिर से हमें तीन चेन बनानी है, एक दो और ये तीन। तीन चेन बनाने के बाद अब इसके बाद वाली चेन में से हमें फिर से एक बार डबल क्रोशिया बनानी है। फिर इसके बाद वाली चेन में से भी हमें एक बार डबल क्रोशिया बनानी है। ऐसे ही हमें हर एक चेन में से एक एक बार डबल क्रोशिया बनाते हुए ये पूरी लाइन कंप्लीट करनी है। फिर से एक एक बार डबल क्रोशिया बनाते हुए हमने देखिए दूसरी लाइन बीन के भी कंप्लीट कर लिया है। अब लास्ट में हम इसको भी स्लिप स्टिच लगाएंगे। तो शुरू में जो तीन चेन बनाई थी हमने उसकी पहली वाली चेन में क्रोशिया को डालकर उनको फंसा कर निकाल लेंगे। दो फंदे हुए तो इस फंदे को इसमें से निकाल कर ऐसे स्लिप स्टिच लगाकर ज्वाइंट कर लेंगे। तो देखिए अब स्लीव का लुक कुछ इस तरीके से आ जाएगा। अब हमें एक लाइन और ऐसे ही बीन के कंप्लीट करनी है। तो पहले हम तीन चेन बनाएंगे और फिर हमें हर एक चेन में से एक एक बार डबल क्रोशिया बनाने में कंप्लीट करना है और लास्ट में इसको स्लिप स्टिच लगा के ज्वाइन करना है। हमने देखिए तीसरी लाइन बीन के भी कंप्लीट कर लिया है। अब लास्ट में जो एक फंदा बचा है हमें इसको यहीं पे लॉक कर लेना है। लॉक करने के बाद अब आप देख सकते हैं स्लीव का लुक कुछ इस तरीके से आ जाएगा। मुझे जो स्लीव की लंबाई थी वो इतनी ही रखनी थी, इसीलिए मैंने सिर्फ तीन लाइन बिनी है।
आप चाहें तो कान्हा जी के हाथ के हिसाब से इसकी लंबाई बढ़ा सकते हैं। अब देखिए जैसे हमने इधर की तरफ से स्लीव बनाई है, ठीक उसी तरीके से हमें इधर की तरफ भी स्लीव बना के कंप्लीट करनी है। दोनों स्लीव बीन के कंप्लीट करने के बाद अब आप देख सकते हैं ड्रेस का लुक कुछ इस तरीके से आ जाएगा। अब हम इसमें डालने के लिए डोरी बनाएंगे। डोरी बनाने के लिए हमने फिर से देखिए ये नियॉन ग्रीन कलर का ऊन ले लिया है। हमें इस तरीके से लूप बना के और चेन बनाना है। तो पहले हम देखिए यहाँ पे इसको लॉक कर लेंगे। लॉक करने के बाद अब हमें चेन बनानी है। ऐसे एकदम सिंपल सी चेन बनाते हुए हमें एक लंबी सी डोरी बनाकर तैयार कर लेनी है। हमने डोरी बीन के तैयार कर ली है। अब हमें ड्रेस लेनी है और यहाँ ऊपर की तरफ से देखिए जहाँ से हमने नियॉन ग्रीन कलर का ऊन लगाया है उसके नीचे वाली जो लाइन है ये डबल क्रोशिया की, तो सबसे पहले हम यहाँ किनारे से ऐसे डाल के और डोरी को निकालेंगे। फिर हमें तीन डबल क्रोशिया छोड़नी है, एक दो तीन। उसके बाद जो गैपिंग है यहाँ से हम ऐसे डोरी को डालकर पीछे की तरफ से निकाल लेंगे। फिर से हमें तीन डबल क्रोशिया छोड़नी है, एक दो तीन, और यहाँ पे जो गैपिंग है इसमें से हम ऐसे डोरी को निकाल लेंगे। इसी तरीके से हमें तीन तीन डबल क्रोशिया की गैपिंग छोड़ते हुए यहाँ से लास्ट तक डोरी डाल लेनी है। डोरी डाल के कंप्लीट करने के बाद अब देखिए हमें कान्हा जी की दोनों स्लीव इसमें डालनी है। फिर ऊपर की तरफ से ऐसे खींच कर हम डोरी बांध देंगे, जिससे कि अच्छे से गला भी ढक जाएगा और कान्हा जी को ठंड नहीं लगेगी। अब यहाँ देखिए सेंटर में बंद करने के लिए हमने ये टिप टैप बटन ले लिया है। इसको हमें यहाँ बीच में लगा लेना है। ऊपर से तो हम डोरी बांध लेंगे, बीच में हम ये टिप टैप बटन लगाकर इसको बंद कर लेना है। अगर आपके पास टिप टैप बटन नहीं हो तो आप इसकी जगह पे हुक या वेलक्रो भी लगा सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारे लड्डू गोपाल जी के लिए बहुत ही खूबसूरत सी new design winter special dress बनकर बिल्कुल तैयार है और इसको बनाना भी बहुत आसान है। तो अगर आपको मेरी बनाई हुई ये ड्रेस अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस करें जिससे मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। Thank you.